दोस्तों आज की वीडियो में पूल रहत से पताने हो लाएं आज हम सभी जानने हो परमेश्वर की चाप कब लड़े सन 2015 में पहली मोहर खुली सन 2018 में दूसरी मोहर खुली सन 2022 में तीसरी मोहर खुलने वाली यह बात हम समझ चुके हैं दोस्तों आज पवित्रात्मा बताने वाला है मोहर तो समय अनुसार खुलती ही रहें परलगातार प्रभु का कारी भी चालूँगा दानियल भविस्व दक्ता की भविस्व दानियों की अनुसार सन 2019 में जैसे यह अंतिम दिन प्रारंब हुए अंदकार को फैलाने वाला वाइरस कोरोना आगी सन 2020 में प्राक्रती का अपदाओं की जलक दिखाई देने लगी सन 2021 में प्रभु की चेतावनी इस पस्ट सुनाई देने लगी आने वाले प्रते एक दिन महतपूर हैं प्रते दिन प्रभु की योजनाय पूरी होने वाली हैं सो हमें इस प्रकासन की पुष्टक से सिख्छले कर अपने आने वाला प्रतेग दिन पूरी विश्वास योगता के साथ की अतीत करना है। अंतिम दिनों के चित्र दिखाने वाले ऐसे वीडियो स्लगातार देखते रहने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अवर्श प्रेस करें ताकि प्रतेग वीडियो को नोटिफिकेशन आप सबों तक पहुंचता रहें। वीडियो सेयर एवं लाइक जरूर करे ताकि याद बुद्ग्यान फैल सके। प्रभी येश्व मसी के नाम में आप सबों को जय मसी की। यह कोई प्रमाण नहीं। सिर्फ और सिर्फ बाइबल की भविस्वाणियों की गणनाओं पर आधारी तद्यान है। अकासित वाक की पुस्तक, सात अध्याय, एक परूर की प्रभी के चारों कोणों पर चार स्वर्ग दूत खड़े देखे। यह प्रथ्वी के चारों हवाओं को ठामे हुए थे। ताकि प्रथ्वी या समुद्र, या किसी पेड़ पर हवा ना चाहिए। फै मुहरों का दृष्च देखने के बाद यहना जी को चार स्वर्ग दूत नजराते हैं, जो बचना अनुसार प्रत्वी के चारो कोनों पर खड़े हैं, प्रत्वी की चार हवाओं को थामे हैं, हवा कभी दिखाई नहीं देती, पर फिर भी यहना जी इस बचन में हवाओं क संख्या का वर्ण कर रहे हैं कैसे हमें समझना है चार अर्थात प्रत्वी प्रत्वी का कोना नहीं होता प्रत्वी शप्टी नहीं गोल है इन बातों को आज का मनुश्य जानता है पर उन दिनों में विज्ञान का इतना विस्तार नहीं हुआ था सो उन दिनों की भासा सहली में योहना जी समस्त प्रित्वी की चर्चा कर रहे हैं आज की भासा सहली में हम इस बचन को इस प्रकार भी पढ़ सकते हैं योहना जी ने परमिश्वर के चार विसेश स्वर्ग दूतों को देखा जो प्रित्वी की चारो दिशाओं में खड़े हैं इन्हें परमिश्वर ने आदेश दिया है कि प्रित्वी, समुंद्र और विश्वासियों पर आई हुई विभिन्य यात्नाओं को कुछ समय के लिए रोक दें सम्पूर प्रित्वी पर प्रभू परमिश्वर का नियंतरण है वो आपनी योजना उनसार कभी भी कुछ भी कर सकता है जैसा मैंने पढ़ा इस पत को हम इसी प्रकार क्यों पढ़े या जानकारी आज का अध्यान बताने वाला है आज पर वित्रात्मा बताएगा परमिश्वर की छाप कब लगेगी तो आईए प्रात्ना के साथ इस रहस्य मैं या ध्यान को समझने का प्रयास करें आईए प्रात्ना करें धैने बाद सर्शक्तिमान पिता परमिश्वर प्रभु यश्वमसी के नाम से खुदाबंद आपके पास आते हैं प्रात्ना करते हैं प्रभु कि जब आज हम इस रहस्य मैं बात को समझना चाहते हैं जानना चाहते हैं प्रभु कि आपकी छाप कब लगेगी तो प्रभु हमें बोलने की हर एक बिक्तियों को समझने की सामर्त दे ताकि ये अध्यान इनंद की दिनों में हम सबों के लिए अत्यान तुप्योगी साबित हो सके तेरा धन्यवाद कि तुँ हमारी प्रात्नाओं को निरंतर सुनता है ये श्मसिक नाम से दूआ को माते हैं आमेन अंतिम देन प्रारंब हो चुके हैं मुहरे खुलने लगी हैं परसानियों को दोर आरंब हो चुका है कोरोना का कहार अभी बीता भी नहीं है कि भवी सुदाडियां होने लगी 6 मैं को उलका पिंड के आने से प्रत्वीबर भ्यांकर तवाही होगी कुछ गुप्त एजेंसियों का तो यह भी कहना है कि जिस तरह चीन की बुहान लैब ने कोरोना पैदा किया था उसी तरह रूज भी भ्यांकर व्यारस बना रहा है हम सबी जानते हैं आज प्रते एक देश के पास कई जैविक हतियार चीपे हैं वे कब और किस समय इन हतियारों का प्रियोक कर लें कुछ कहा नहीं जा सकता पर हाँ इतना आवश्य कहा जा सकता है जब भी कोई देश जैविक हतियार चोड़ेगा परिणाम समस्त मानो जाती को बुगुत ना पड़ेगा दोस्तों बाइबल में ब्रच मनुष्यों को कहा गया है बाइबल में लिखी बविसुद्वानियों के अनुसार सन 2026 से सन 2033 भ्यांकर मसीही सताओ का समय होगा ब्यांकर मार काट मचेगी धर्मी कराहेंगे तो विरोधी प्रभु के प्रकोप से ना सोंगी अर्थात ऐसी हवा चलेगी जिसमें कोई भी मनुष्य शुरक्षित नहीं रहेगा इस वातावरण से समस्त प्रत्वी और समुद्र भी थर-थर कापने लगेंगी इस बात का जीवता प्रमाण क्रेट आइलेंड है जो अभी से कापने लगा है प्रकासित वाक 6 अध्याय के अनुसार प्रतेक मनुष्य ऐसे कोलाहल भरे वातावरण में हतास होकर स्वयम की मृत्तु की कामना करेंगे ऐसी विसम परिस्तिती में प्रभू परमेश्वर अपने विसेश चार स्वर्व दूद भेजेगा जो प्रत्वी की चारो दिसाओं पर खड़े होकर सभी कुछ को अर्थात सारी यातनाओं को सारी पीडाओं को सारी विपत्तियों को कुछ समय के लिए रोक देंगे ताकि प्रभू परमेश्वर की योजना पूरी हो सके प्रकासित वाक सात अध्याए दो पत फिर मैंने एक और स्वर्व दूद को जीवते परमेश्वर की मुहर लिये हुए पूरब से उपर की ओराते देखा उसने उन चारो स्वर्व दूदों से जिने प्रत्वी और समुद्र की हानी करने का लिकार दिया गया था सभी प्रकार की पीडाएं थमने के बाद यहना जी को एक और स्वर्व दूद नजर आता है जो की जीवते परमेश्वर की मुहर लिये हुए पूरब से उपर की ओर आ रहा है दोस्तो यह अपत पूर्ठ इस पस्ट कर रहा है परमेश्वर की छाप कब लगेगी परमेश्वर की छाप लेकर पाचवा सर्गदूद आ रहा है जो की पूरब से उपर की ओर आ रहा है अर्थाद जिस दिसा में सूरे नजर आता है इन भ्यांकर दिनों में जब चारो तरब मृत्तु का हाहा कार मचा रहा होगा, उस समय एक बार पुना है, उस समय के लिए मनुष्य जात्ती को प्रभू की करुणा महसूस होगी, यह विशेश स्वर्गदूत प्रतेग धर्मियों के लिए आसा की किरण लेकर आएगा, गोर दरावने और अंधकार में वातवरण में फसे मनुष्य को जब बचाव की उम्मीद महसूस होती है, तब उसका हिर्दय हर्स से भर जाता है, उसी प्रकार का हर्स उन दिनों के प्रतेग धर्मी मनुष्यों के हिर्दयों में पाया जाएगा, दोस्तों पर्मियों की छाप द और आरंभ हो गया है, इस पद में लिखे वचन के अंसार इन चारों विसेश स्वर्गदूतों का निर्माण भी पिड़ाएं उन डेलने के लिए किया गया है, पर इस सब के वावजूद भी प्रभू अपनी करूना बरसा रहा है, इस अध्याय के आरंभ में यहान जी को व ख्याल है, प्रकासित वाक्य के पुस्तक की इस प्रकासन में पवितरात्मा एक बार फिर से प्रभू की दया का चित्र दिखा रहा है, छटमा दया में हम सभी जान चुके हैं, ये सारी घटनाएं अचानक से नहीं घट रहीं, पर मनुष्यों ने स्वयम के हटीलेपन से इन गुलामी के जंजीरों में जगड कर बेबिलोन भेज दिया था, पर फिर भी उसकी निगाहे करम दानियल सद्रक मेशक और अवेद्नगों पर बनी थी, आप इसमनर करें प्रभीयश मसी द्वारा लगभग 2000 साल पहले की गई भविश्दवानी को, जिसका चित्र हम नीरंतर देखते जा रहे हैं, मतिर चिसु समचार उसके 24 सद्याय के 30 पत के चित्र को, हम 6 ध्याओं में देखने के बाद, आज मतिर चिसु समचार उसके 24 सद्याय के 31 पत का चित्र देख रहे हैं, इस पत में प्रभु ने इस पष्ट कहा था, इन घटनाओं के होने के बाद भी, प प्रभु का ध्यन्यवात करते रहें, हो सकता है, उसी समय आकास में स्वर्गदूत नजर आने लगें, उनके नजर आते ही आसा की किरन भी खरने लगेगी, परमेश्वर की छाप लगने लगेगी, आज की अध्यन से हमें जो सिक्षा मिली, वो सिक्षा का पत, भजन सहिता की पुस्तक उसके 92 अध्याय के 12 पद में पाया जाता है, तो आएए दोस्तों इस पत को हम धर्मसास्त बाइबल से पढ़ें, धर्मी लोग खजूर के समान फूलेंगे, फलेंगे, और लवानोन के दियोदार के समान बढ़ते रहें, आप सबोंने इस अध्यन को सुना, आप स मसी के नाम में, आमीन